दोस्तों, आपको अपने youtube channel पे अपने चैनल का लोगो को एक बार upload कर देना है। फिर जो भी आपके पुराने वीडियो है या फिर आप नया वीडियो को upload करेंगे तो वीडियो, हर वीडियो में आपके वो लोगो दिखा करेगा। इसके लिए बहुत से लोग काइन मास्टर का सहारा लेते हैं, वीडियो को एडिट करते समय उसमें अपने चैनल के लोगों को डालते हैं। लेकिन ये यूट्यूब का ही फीचर है, बहुत से लोगों को पता है, बहुत से लोगों को नहीं पता है। आपको अपने चैनल पे एक बार लोगों को upload कर देना है, उसके बाद सेटिंग को enable कर देना है। फिर जो भी आप वीडियो को upload करेंगे ऑटोमेटिक रूप से वीडियो में दाहिने साइड में नीचे की तरफ आपके चैनल का लोगो दिखा करेगा। आप मेरे इस वीडियो में देख पा रहे होंगे दाहिने साइड में नीचे की तरफ मेरा चैनल का लोगो दिख रहा होगा, लेकिन जब आप फुल स्क्रीन में देखेंगे अपने मोबाइल में तब ये लोगो दिखेगा, यानी कि ऐसे करके देखेंगे तब दिखेगा। अगर इसको ऐसे करके देखेंगे तो फिर नहीं दिखेगा। और अगर आपके पास में आपका चैनल का लोगो नहीं है तो उसको कैसे अपने चैनल से डाउनलोड करना है उसको भी जानेंगे। तो चलिए मोबाइल के स्क्रीन पे चलते हैं और चैनल के लोगों को अपने चैनल पे upload करना सीख लेते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए हम अपने मोबाइल फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र को ओपन करेंगे। अगर आपके पास कोई और ब्राउज़र है तो उसे ओपन कर लीजिए और इसमें अपना youtube channel को ओपन करेंगे। ऊपर टाइप करेंगे youtube डॉट कॉम और इसको सर्च करेंगे तो ये यूट्यूब का वेबसाइट ओपन हो गया। और अगर आप आपका जो youtube channel है उसी ईमेल से अपने ब्राउज़र में लॉगिन है तो फिर आप अपने youtube channel में लॉगिन हो जाएंगे। इधर के साइड में मैं थोड़ा जूम करता हूँ, ये यहाँ पे जो ट्रिपल डैश है इसके ऊपर क्लिक करेंगे और इसके बाद यहाँ पे my channel है इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये हमारा चैनल यहाँ पे दिखने लगेगा। इसके बाद ऊपर यहाँ पे वीडियो मैनेजर का ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करना है। और इसके बाद इधर के साइड में यहाँ पे चैनल का ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करना है। और इसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन है ब्रांडिंग, इसके ऊपर क्लिक करना है। और इसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन है एड ए वाटरमार्क, इसी के ऊपर हमें क्लिक करना है। और इसके बाद यहाँ पे दिखा रहा है कि आप जो भी वाटरमार्क upload करेंगे वो ट्रांसपेरेंट, उसका बैकग्राउंड जो है ट्रांसपेरेंट रहेगा। तो नीचे की साइड में यहाँ पे एक ऑप्शन है चूज फाइल, इसके ऊपर जब हम क्लिक करेंगे तो ये हमारे मोबाइल में जो भी हम रखे रहेंगे, इधर नीचे की साइड में यहाँ फाइल के ऊपर क्लिक करेंगे। हम अपने मोबाइल में जहाँ भी अपना चैनल का लोगो रखे रहेंगे उसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो ये है हमारा चैनल का लोगो techvihaar, इसके ऊपर जैसे क्लिक कर देंगे वैसे यहाँ पे ये upload हो जाएगा। Upload हो जाने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन है, इस साइड में आएंगे तो यहाँ पे सेव का ऑप्शन है, तो इसी सेव के ऊपर क्लिक कर देना है। और ये थोड़ा सा टाइम लेगा और फिर इधर के साइड में ये हमारा जो लोगो है आ गया यहाँ पे। अब फिर से हमें इस साइड में यहाँ नीचे सेव के ऊपर क्लिक कर देना है और इसके बाद ये आप देख सकते हैं आपके वीडियो में इस तरीके से दिखा करेगा। ये जो दिख रहा है ऐसे आपका वीडियो चलेगा। जब कोई लैंडस्केप में दिखेगा देखेगा आपका वीडियो तो ऐसे यहाँ पे दिखा करेगा। अब यहाँ पे एक ऑप्शन है, यहाँ पे लिखा हुआ है स्टार्ट टाइम, यानी कि आपके वीडियो चालू होने के कितने देर के बाद ये लोगो दिखना चाहिए। तो यहाँ पे मैं पाँच सेकेंड कर दिया हूँ, आप चाहें तो एक सेकेंड कर सकते हैं या फिर दस सेकेंड कर सकते हैं। तो जब आपका वीडियो उतना देर चलेगा उसके बाद फिर लोगो दिखने लगेगा। अभी आपको यहाँ पे अपडेट के ऊपर क्लिक कर देना है और ये अपडेट हो गया। अभी हम अपना वीडियो को चला के देखते हैं। यहाँ से चलते हैं वापस और यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन करते हैं और मैं अपना एक वीडियो चलाता हूँ।
दोस्तों ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आप अपने
तो ये वीडियो मेरा अभी पॉज कर दिया। ऐसे चल रहा है तो कहीं कुछ लोगो नहीं दिख रहा है, लेकिन जब मैं इसको ऐसे लैंडस्केप करूँगा इस तरीके से और अभी मैं इसको चलाऊँगा,
बुढ़ापे के फोटो को देख पाएँगे। यानी कि आप जब सत्तर अस्सी साल के हो जाएँगे तो उस समय।
मैं इसका साउंड कम कर दे रहा हूँ। तो देखिए ये लोगो जो है यहाँ पे ये दिख रहा है, ये इस तरीके से लोगो दिखा करेगा। आपका वीडियो में दाहिने साइड में ये नीचे यहाँ पे लोगो दिखा करेगा। और इसको आपको एक बार upload कर देना है, फिर जो भी पुराना वीडियो है या फिर नया upload करेंगे उन सभी वीडियो में डिफ़ॉल्ट रूप से दिखा करेगा। ये यूट्यूब का ही फीचर है। अब अगर आपके पास आपके चैनल का लोगो नहीं है, आप खो दिए हैं या फिर डिलीट हो गया है, तो उसको डाउनलोड करने के लिए वहीं क्रोम ब्राउज़र में ही जाएंगे और ऊपर यहाँ पे ट्रिपल डॉट पे ट्रिपल डैश पे क्लिक किया करेंगे, फिर यहाँ पे my channel के ऊपर क्लिक करेंगे और इसके बाद ये जो आपका लोगो दिख रहा है यहाँ पे, इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये एक पेन का ऑप्शन दिखाई देगा, इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। और इसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आ गया एडिट का, ये एडिट का ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करना है तो ये आपके गूगल के अकाउंट में ले जाएगा। यहाँ पे अपने लोगो को चेंज भी कर सकते हैं या फिर आपका जो लोगो है उसको डाउनलोड कर सकते हैं। ये इस तरीके से upload करने के लिए ऑप्शन आ जाएगा, तो इसको यहाँ से कट कर देंगे और इसके बाद अपने लोगो के ऊपर क्लिक करके और प्रेस करके रखेंगे, बीच में कैमरा पे नहीं करना है, यहाँ साइड में करना है। तो ये इस तरीके से आ जाएगा। अब आपको यहाँ पे डाउनलोड इमेज है, इसके ऊपर क्लिक कर देंगे तो ये आपका लोगो ये इस तरीके से हो सकता है डायरेक्ट डाउनलोड हो जाए या फिर इस तरीके से पूछेगा कि आप इसको कहाँ डाउनलोड करना चाहते हैं, तो ये डिफ़ॉल्ट रूप से डाउनलोड वाले फोल्डर में जाएगा। अब आपको यहाँ पे डाउनलोड के ऊपर क्लिक कर देना है तो ये आपके फ़ोन में डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं डाउनलोड हो गया। तो अब आप उसको उठा के यहाँ पे चैनल पे upload कर सकते हैं जैसे मैंने बताया।
इस चैनल पे अलग अलग कैटेगरी में बहुत सारे वीडियो हैं, जैसे आधार कार्ड में ऑनलाइन एड्रेस कैसे चेंज करें या फिर किसी भी तरह के बदलाव के लिए अपॉइंटमेंट कैसे बुक करें। अगर आपका इलेक्शन कार्ड खो गया है तो नया इलेक्शन कार्ड कैसे मंगाना है या फिर किसी भी तरह के बदलाव के लिए कैसे अप्लाई करना है।
आपको जॉब करते हुए एडवांस पीएफ कैसे निकालना है या फिर पीएफ में किसी भी तरह का केवाईसी को कैसे करना है। और ये सारे वीडियो मोबाइल पे ही बने हुए हैं, आप मोबाइल से ही कर सकते हैं, आपको इसके लिए कंप्यूटर की ज़रूरत नहीं है। और इन सब वीडियो का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, तो उस वीडियो को आप देख सकते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।